नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूँ गौतमी। Gautamee's Recipe में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली रेसिपी लेके आई हूँ, तो वीडियो जो है बिना स्किप के एंड तक ज़रूर देखते रहना। तो दोस्तों चलिए हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है एक कटोरी लगभग जो है मूंग की दाल, बिना छिलके वाली मूंग की दाल हमें लेनी है। उसे दो पानी से अच्छे तरीके से वॉश करके लगभग आधा से एक घंटे के लिए सोक करने के लिए रखना है। मूंग की दाल है तो जल्दी सोक हो जाती है, इसकी जगह पे आप चने की दाल लेते हो तो उसके लिए थोड़ा सा टाइम लगता है। अगर आपको झटपट रेसिपी बनानी है तो इस तरह से मूंग की दाल का उपयोग करें। इस मानसून के मौसम में गर्मा गर्म कुछ पकौड़े घर पे ही बनाकर इंजॉय किया जाए। बाहर का चीज़ तो हम बहुत खाते हैं लेकिन उससे पेट ख़राब होता है, इसकी वजह से मैंने सोचा कि ये घर में ही बनाकर आपको वीडियो दिखाया जाए। तो जो हमने दाल भिगोई थी तो वो पूरी तरीके से भीग गई है, आप हाथ से इसको तोड़कर देख सकते हो। एक मिक्सर का जार लिया है मैंने, मिक्सर के जार में एक एक करके सारी जो मूंग दाल है वो ले ली है। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को क्लिक करिए। इसमें मैं दो से तीन हरी मिर्च लेने वाली हूँ। अगर आप लाल मिर्च पाउडर डालना चाहते हो तो डाल सकते हो, लेकिन उससे ज़्यादा टेस्ट नहीं आएगा। तो हरी मिर्च कंपलसरी आपको डालना ही है, क्योंकि हरी मिर्च की वजह से जो है पकौड़े का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बेहतर बनने वाला है। इसमें मैंने आधा जो है टुकड़ा अदरक का लिया है, चार से पाँच का लिया मैंने लहसुन लिया है, कड़ी पत्ते लिए है दो से तीन और पेस्ट बना लिया इस तरीके से स्मूथ। जीरा भी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हो, मैंने इसमें जीरा ऐड नहीं किया है। अगर आप चाहते हो जीरा का भी फ्लेवर मिले तो इसमें ऐड ज़रूर कर सकते हो। एक आधा चम्मच मैंने यहाँ पर नमक का इस्तेमाल किया है, साथ ही में मैंने हरी धनिया जो है बारीक कट करके इसमें ऐड की हुई है। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो जो है पसंद आती है तो आप बेल आइकन पे भी क्लिक कर सकते हो। उसकी वजह से क्या होता है कि आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन आता है, जिसकी वजह से आपको पता चलता है कि मैंने क्या रेसिपी जो है अपलोड की है। तो इस तरीके से एक चम्मच के सहायता से अच्छे तरीके से ये पकोड़े का जो मिक्सचर है हमने एक बाउल में ले लिया है, वो अच्छे तरीके से मिला लेना है, क्योंकि नमक और जो हमने धनिया ऐड की है वो एक एकजुट हो जाए। अब हम लास्ट में एक चीज़ इसमें ऐड करने वाले हैं, जो कि है आधा चम्मच जो है हल्दी पाउडर। इससे क्या होता है, हल्दी पाउडर से हर एक सब्ज़ी का तो कलर उभर के ही आता है, लेकिन पकोड़े अगर हम मूंग दाल के बनाते हैं, मूंग की दाल तो येलो ही होती है, लेकिन अगर हल्दी पाउडर का इस्तेमाल करते हैं तो ये जो मूंग के पकोड़े हैं वो गोल्डन कलर के दिखते हैं, तो दिखने में बहुत ही अट्रैक्टिव लगते हैं और खाने में तो लाजवाब। इसको प्लेट में सर्व करके देखते ही मुंह में पानी जो है आने लगता है। तो इस तरीके से हमारे जो है गोल्डन कलर के पकोड़े में एक एक करके डिप करते जा रही हूँ खोलते हुए तेल में। मानसून के इस मौसम में आप भी गर्मा गर्म पकोड़े आपके घर वालों को बनाकर खिलाओ और उनका दिल खुश करो।
और मेरे चैनल को भी सपोर्ट करो। एक एक करके सारे पकोड़े मैंने इस तरह से तल तल लिए हैं। हमें मीडियम फ्लेम पे ही इसको पका लेने हैं, मीडियम से हाई फ्लेम पे। अगर आप हाई फ्लेम करोगे तो पकोड़े जो है अंदर से कच्चे रहेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे अच्छे तरीके से हमको ये पका लेने हैं। लगभग पाँच से सात मिनट का समय जो है पकोड़े तलने के लिए लगता ही है। तो इस तरीके से गोल्डन कलर के हमारे पकोड़े बनकर तैयार हो चुके हैं मूंग दाल के। अब आपको दिखा रही हूँ इस तरह से। गर्मा गर्म पकोड़े खाने का मज़ा ही कुछ और होता है, वो भी बारिश के मौसम में। और चाय के साथ तो ये स्नैक्स सभी के घर में पसंद आता है। तो इस तरीके से मैंने एक बाउल में ले लिए हैं सारे पकोड़े। तो इस तरह से हमारे गोल्डन मूंग दाल के पकोड़े जो है बनकर तैयार हो चुके हैं। तो आप भी ज़रूर ये मानसून में जो है मूंग दाल के पकोड़े ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना कि ये रेसिपी कैसी बनी थी। बाहर मार्केट में आप तो पकोड़े खाते ही होंगे, उसमें मिलावट रहती है दोस्तों, जैसे कि आटा या फिर सोडा या फिर तेल अच्छा नहीं रहता है। तो घर में ही रेसिपी बनाकर आप इंजॉय करें दोस्तों। तो इस मानसून में मैंने पकौड़े बना लिए, घर वालों को खिला दिए, आपको भी रेसिपी शेयर की है। तो इस तरीके से देखिए, आपको एक पकौड़ा जो है अंदर से फोड़ कर दिखा देती हूँ किस तरह से ये पकौड़ा अपना प्रॉपरली बनकर तैयार हो चुका है। गोल्डन मूंग दाल के पकौड़े हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। रेसिपी आपको मैंने प्रेजेंट की है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो मुझे ज़रूर कमेंट करना। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।